यदि हम अपने स्वभाव या व्यवहार को समझें तो कई बार हम कहते हैं, आज मेरा मन यह कह रहा है, या आज भोजन में कुछ विशेष बनाएं, या कई बार मन कहता है किसी से मिलने का। मन के प्रकटीकरण को इच्छाओं से समझ सकते हैं। तो अब यहां पर प्रश्न उठता है कि यह मन क्या है और क्यों यह हमें इस प्रकार के कार्यों को करने के लिए प्रेरित करता है। यदि हम अपने जीवन को देखें तो हमें पता चलता है कि हमारे जीवन के अधिकतर कार्य इसी से प्रेरित होते हैं और यह मन यहीं पर नहीं सीमित होता है, यह कई ढेर सारे विषयों को प्रभावित करता है। हम इस बात को जानते हैं कि हमारे निर्णयों को हमारा मन प्रभावित कर रहा है, मगर हमारा मन किससे प्रभावित हो रहा है या कौन हमारे मन पर प्रभाव डाल रहा है, इसके बारे में कई लोगों को स्पष्टता नहीं होती है। कोई विषय बड़े गंभीर तरीके से मन को आकर्षित कर रहा है और हम इस मन के कारण उस विषय के प्रति आकर्षित होकर उसे पाने का प्रयास कर रहे हैं और यह प्रयास कई बार संघर्ष के रूप में हमारे पूरे जीवन को प्रभावित करता है। तो क्या हमने इसे समझने की कोशिश की है कि ऐसा होता क्यों है? और इस प्रकार के प्रयास कोई सामान्य नहीं होते हैं, बल्कि ये हमारे अंदर बड़ी बेचैनी और व्याकुलता को उत्पन्न कर देते हैं। यहां पर हमारी बेचैनी और व्याकुलता और मन की इच्छाएं तो समझ आती हैं, मगर इनके कारण क्या, ये क्यों उत्पन्न होते हैं, यह एक गहरा प्रश्न रहस्य के रूप में धरा का धरा ही रह जाता है। तो अब आगे इन्हीं विषयों को समझने का प्रयास करेंगे। पांच नियम के सार में तथागत बुद्ध द्वारा बताए गए Utu-niyama, बीज नियम, चित्त नियम, कर्म नियम व Dhamma नियम में अभी तक हमने Utu-niyama व बीज नियम को समझा। अब हम चित्त नियम को समझेंगे। तो अब यह चित्त क्या है?
सीधे व सरल रूप में समझें तो यह हमारे आंतरिक अनुभवों का प्रतिनिधित्व करता है। यदि हम अपना आत्मचिंतन करें तो हमें अपने अंदर के भावनात्मक गुण का एहसास होता है। वे अनुभूतियां जो हमारी सुखद व दुखद वेदनाओं के रूप में स्मृति के भाव में उपस्थित होती हैं। तथागत बुद्ध के संदेशों में चित्त एक बेहद गूढ़ विषय है। यह सभी का केंद्र है। जब कोई इस चित्त की विशेषताओं को समझ लेता है तो वह ज्ञानी हो जाता है। और इसी से संबंधित जुड़ा प्रश्न तथागत बुद्ध से काय के महामालुक्य सुत्त में किया जाता है।
मज्झिम।
आयुष्मान आनंद ने बुद्ध से पूछ लिया कि कोई भिक्षु चित्त की विमुक्ति वाले और कोई प्रज्ञा से पूर्ण विमुक्ति वाले क्यों होते हैं? बुद्ध ने स्पष्ट किया कि इंद्रिय यानी मन शक्ति भेद के कारण ऐसा होता है। यहां पर बुद्ध तीन विषयों का उल्लेख करते हैं। पहला मन, दूसरा चित्त और तीसरा प्रज्ञा। मन जिसे बुद्ध षडायतन के एक इंद्रिय का स्थान देते हैं, जो हमारी पांच इंद्रियों से प्रभावित होता है। वे पांच इंद्रियां हैं आंख, कान, नाक, जीभ व शरीर। इनकी वेदनाओं से उत्पन्न प्रभाव मन के ऊपर पड़ते हैं और इन्हीं की वजह से यह मन चिंतन मनन करता है और विचारों का प्रकटीकरण होता है। दूसरा चित्त, वैसे देखा जाए तो चित्त को मन से अलग कर नहीं समझा जा सकता, मगर चित्त में भावनात्मक रूप प्रधान रहता है। चित्त यानी हमारे सुखद व दुखद वेदनाओं की स्मृति, वे सुखद संवेदनाएं जिन्हें चित्त अनुभव करता है और उसी के प्रति यह आकर्षित होता है।
वैसे चित्त और मन में कोई विशेष अंतर नहीं है, केवल हम चित्त को भावों के भावनात्मक रूप में और मन को चिंतन मनन के प्रकटीकरण के रूप में समझ सकते हैं। बड़े गहरे से हमारे अंतःकरण को ये प्रभावित करते हैं। और इसके आगे बुद्ध यहां पर तीसरे विषय प्रज्ञा, जिसे वे बेहद महत्वपूर्ण मानते हैं। प्रज्ञा यानी विचारशीलता, बुद्धिमत्ता, और यही प्रज्ञा बड़े ही गहरे रूप में हमारे चित्त या मन पर प्रभाव डालती है। अगर हम तीनों विषयों के मूल अस्तित्व को देखें तो ये पूरी तरह से चेतना के कारण होते हैं, जिसे बुद्ध विज्ञान कह संबोधित करते हैं। विज्ञान का अर्थ है चेतना, यानी बाहरी व आंतरिक जागरूकता या होश। चेतना का उल्लेख होते ही भारतीय व पाश्चात्य दर्शनों में ढेर सारे विचार उत्पन्न होते हैं। भारतीय दर्शनों में चेतना पर बड़ा ही गंभीर मंथन किया गया है। हमारे चित्त को चेतना का मूल माना गया है। यही चेतना जो मन, चित्त व प्रज्ञा से युक्त होती है। यह अनुभूतियां कुछ विशेष एहसास कराती हैं और यहीं पर मैं का बोध होता है कि जो ये मैं हूं, यही जीवन की सुखद व दुखद वेदनाओं का अनुभव करता है और यही वेदनाएं मैं के वजूद को अस्तित्व में लाती हैं और इन वेदनाओं से उत्पन्न भाव की स्मृति हमारे चित्त में विद्यमान रहती है। इस प्रकार के भावों का स्पष्ट अनुभव ध्यान के प्रारंभिक चरणों में होता है और इसी मैं रूपी आत्म तत्व के अनुभव को हम ध्यान के माध्यम से अनुभव करते हैं। यह मैं होने का एहसास आपको इस प्रकृति से अलग कर देता है और इसी मैं रूपी आत्म अनुभवों को भारतीय दर्शन में आत्मा का नाम दिया गया है कि जो ये अनुभव जिन्हें हमारा चित्त अनुभव करता है, ये हमारे आत्मा के कारण होते हैं। और यह यहीं पर नहीं रुकता, इसके आगे इसी आत्मा का अमर रूप अस्तित्व में आता है। यहां पर एक विशेष बात होती है कि हम यह मानने को तैयार ही नहीं होते हैं कि यह मैं रूपी बोध कभी नष्ट हो सकता है, क्योंकि वर्तमान में हम मैं का अस्तित्व देखते हैं, इसी से हमें संपूर्ण अनुभव होता है, मगर हम यह मानने को तैयार नहीं हैं कि इसका अंत होता है। यही भाव आत्मा के रूप में प्रकट हो अपनी अमरता को प्रस्तुत करता है। और इसी आत्मा को जब परमात्मा से जोड़ते हैं तो हम सर्वोच्च पदों के सुखद अनुभूतियों की कल्पनाएं करने लगते हैं। तो यहां पर बुद्ध इस चेतना व मन, चित्त और प्रज्ञा को इसी शरीर से जुड़ा मानते हैं और वे अमर आत्मा का खंडन कर देते हैं। बुद्ध कहते हैं कि जो यह मैं का भाव है वह इस पंच स्कंद से उत्पन्न शरीर का परिणाम है। यह भाव इन्हीं के कारण उत्पन्न होते हैं और शरीर के नष्ट होते ही यह मैं का भाव भी नष्ट हो जाता है। और इन्हीं के संदर्भ में बुद्ध संयुक्त निकाय के पुष्पवक्र के खंड में कहते हैं कि अविद्या के अंधकार में पड़े हुए, तृष्णा के बंधन में बंधे हुए और संसार में संधावन करने वाले प्राणियों के दुख का अंत नहीं होता। तो यहां पर हमारे चित्त के अनुभव या वेदनाओं से उत्पन्न बंधन को समझना अत्यावश्यक है। चित्त की प्रकृति या प्रवृत्ति को समझना आवश्यक है। सुखद और दुखद संवेदनाएं इस चित्त को प्रभावित करती हैं और सुखद संवेदनाएं एक बंधन के रूप में तृष्णा को जन्म देती हैं और इसी तृष्णा के बंधन में जीवन फंस सा जाता है। और इसके आगे बुद्ध कहते हैं कि जैसे मजबूती से गड़े हुए खूंटे में बंधा हुआ कुत्ता उसी खूंटे के इर्द गिर्द चलता, ठहरता, बैठता अथवा लेटता है, वैसे ही वह अज्ञानी व्यक्ति जो रूप, वेदना, संज्ञा, संस्कारों तथा विज्ञान में से किसी को भी ऐसा समझता है कि यह मेरा है, यह मैं हूँ, यह मेरी आत्मा है, वह इन पाँच उपादान स्कंधों के इर्द गिर्द चलता, ठहरता, बैठता अथवा लेटता है। तो बुद्ध यहाँ पे बहुत विशेष बात कहते हैं कि ये जो चित्त के भाव हैं और जो इनमें परिवर्तन होता है, इन्हें बड़ी गहराई से समझना चाहिए कि जो ये मैं का बोध, जो ये आत्मा का बोध, ये हमारे पंच स्कंधों से निर्मित हैं और इन्हीं से निर्मित भावों को व्यक्ति मैं या आत्मा के भाव में समझता है। तो यहाँ पर जो मैं का बोध उत्पन्न हुआ है, बुद्ध कहते हैं कि ये केवल पंच स्कंधों से निर्मित है और जो इन पंच स्कंधों को नहीं समझ पाता है, बुद्ध उसे अज्ञानी व्यक्ति कहते हैं। और इसका प्रभाव हम अपने जीवन पे बड़े गहरे देखते हैं कि जो ये मैं का बोध या आत्मा की अमरता का बोध या शरीर की अमरता का बोध है, ये बड़े गहरे से हमारे जीवन में भ्रम को उत्पन्न करता है। इसे एक उदाहरण से समझते हैं कि जैसे विभिन्न धर्मों में स्वर्ग, जन्नत और हेवन की कल्पना की गई है। वास्तव में अगर बड़ी गंभीरता से अगर हम देखें और यह प्रश्न उत्पन्न करें कि हम स्वर्ग, जन्नत या हेवन में जाकर क्या करेंगे, तो जिस प्रकार के वर्णन मिलते हैं उसमें हमें यही चित्त के भाव का प्रकटीकरण होता है कि वर्तमान में जो हमारी सुखद संवेदनाएँ हैं और इन्हीं संवेदनाओं का जो हमारे चित्त पर प्रभाव पड़ता है, इन्हीं के कारण बंधन का निर्माण होता है और इन्हीं को हम वास्तविक मान बैठते हैं और मृत्यु के बाद के दूसरे जीवन में भी हम इन्हें ढूंढते हैं। और चूँकि ये वास्तविक जीवन नहीं है, इसीलिए हम भ्रमपूर्वक ऐसे लोकों में इनकी कल्पना करते हैं। और सबसे बड़ी खास बात कि ऐसी बातों को मानने वाला व्यक्ति कभी इनसे बाहर आ ही नहीं सकता है। बुद्ध उसे अविद्या से ग्रसित अज्ञानी व्यक्ति कहते हैं। वो कहते हैं कि इस प्रकार के भाव के बंधन में पड़ा हुआ व्यक्ति उसकी अवस्था उस कुत्ते के जैसी हो जाती है कि जिसे एक खूंटे से बांध दिया गया है। वह कुत्ता उसी खूंटे के इर्द गिर्द चलता, ठहरता, बैठता अथवा लेटता है। तो यहां पर इसी पंच स्कंधों से उत्पन्न इस आंतरिक चित्त के अनुभव में ये मैं हूं, ये मेरी आत्मा है या ये मेरा शरीर है, इस प्रकार के भाव हमारे ठीक वही स्थिति कर देते हैं कि हम अंततः इन्हीं पंच स्कंधों के इर्द गिर्द चलते, ठहरते, बैठते अथवा लेटते हैं। हम इसे बाहर जाकर सोच ही नहीं सकते हैं। जो हमारी सुखद संवेदनाएं हैं, बस वो और मैं, इन्हीं के मध्य हम सोचते रहते हैं। तो बुद्ध कहते हैं कि मैं का भाव, आत्मा का भाव, स्वर्ग का भाव या किसी लोक का भाव, ये पूरी तरह से जीवन को भ्रम कर उसे केवल दुखों के दलदल में भेज देते हैं। और सबसे बड़ी दुखद बात यह रहती है कि यह व्यक्ति इनसे बाहर चलकर सोच ही नहीं पाता है। वो इन्हीं को वास्तविक मान लेता है और इसी में फंसा रहता है। और फिर बुद्ध आगे कहते हैं कि अतः बार बार आत्मचिंतन करना चाहिए कि लंबे समय से यह चित्त राग, द्वेष, मोह से मलिन है। चित्त की मलिनता से प्राणी मैले और चित्त की निर्मलता से निर्मल होते हैं। कि बुद्ध कहते हैं कि इस आंतरिक चित्त में भी नियम लागू होते हैं कि इस चित्त को जिस प्रकार की परिस्थिति, जिस प्रकार का परिवेश हम देंगे, वैसे ही यह चित्त हमारा प्रतिक्रिया करता है। कि यह चित्त अकारण ही नहीं व्यवहार करता है, इसके सभी प्रकार के भावों और व्यवहार के पीछे कारण होते हैं। तो इन्हीं कारणों को और स्पष्टीकरण से जानेंगे। धन्यवाद।